मध्य प्रदेश सरकार ने केंद्रीय मदद से व्यय के लिए लेखानुदान पेश किया है। वर्ष 2024-25 के लिए वित्तीय वर्ष बजट हेतु सम्मिलित राशि तीन लाख अड़तालीस हजार नौ सौ छियासी करोड़ रुपए है, लेकिन मध्य प्रदेश में 1 अप्रैल 2024 से एक लाख पैंतालीस हजार दो सौ उनतीस करोड़ रुपए की सैंक्शन की गई है। मध्य प्रदेश के बहुत सारे सेक्टर्स में, चाहे वो शिक्षा हो, स्वास्थ्य हो, स्कूल विभाग हो, सभी में अलग-अलग राशियां सम्मिलित की गई हैं। तो देखिए पूरे बजट में किसको क्या मिला, वीडियो अंत तक देखिएगा, शेयर जरूर कीजिए ताकि लोगों तक ये बात पहुंच सके कि मध्य प्रदेश की सरकार अब बच्चों और महिलाओं के लिए और किसानों के लिए क्या कर रही है।
हमारे यहाँ पर महिलाओं के लिए, लाडली बहनाओं के लिए, बेरोजगारों के लिए, किसानों के लिए बहुत सारी स्कीम्स चलाई जा रही हैं, बनाई जा रही हैं। लेकिन यहीं बीच में एक बात आई है कि आज हमारे यहाँ पर मध्य प्रदेश में आप देखोगे तो बजट का अनुमान लगाया गया है और लेखानुदान पेश किया गया है। बजट का अनुमान और लेखानुदान क्या होता है, किसान कल्याण के लिए, महिलाओं के लिए और बाकी लोगों के लिए इसमें कितना पैसा दिया जा रहा है, तो लगभग लगभग एक लाख करोड़ रुपए। कितना? एक लाख से भी ज्यादा है, एक लाख से भी ज्यादा है। मैं आपको बता दूं, यहां पर आप देखोगे तो एक लाख आठ हजार करोड़ रुपए, यानी कि अगर मैं इसका कंपेयर करूं पाकिस्तान से तो आप देख सकते हैं कि हमारे यहां पर जितना बजट अनुदान, लेखानुदान दिया गया है, उतना तो पाकिस्तान का रक्षा बजट है। और आप हमसे बात करते हैं लड़ाई करने की। आप देखोगे कि पंद्रह फीसदी रक्षा बजट बढ़ाने के बाद एक दशमलव आठ लाख करोड़ रुपए इनका रक्षा बजट है, जितना कि हमारे मध्य प्रदेश का बजट है। तो एक लाख करोड़ रुपए तो हमारा बजट है, इस पर हम चर्चा करेंगे, ठीक है। देखिए मैं आपको बताऊंगा, लगभग दो लाख बावन हजार करोड़ रुपए तो कुल राजस्व प्राप्तियां हैं हमारे यहां की, ठीक है। अब आपके मन में आ रहा होगा सर ये लेखानुदान क्या है, लेखानुदान क्या है, इस पर हम बात करेंगे, तो आपको वीडियो पूरा देखना है। मध्य प्रदेश में आदिवासियों को, बहनाओं को, किसानों को क्या मिला है, वीडियो को पूरा देखिए, आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा, समझ में आ जाएगा, ठीक है। और आज मुख्यमंत्री के कुछ कहे गए अंश भी हम आपको सुनाएंगे, साथ में महिलाओं के लिए सशक्तिकरण के लिए मध्य प्रदेश सरकार क्या काम कर रही है वो बताएंगे। तो अब याद रखिएगा कि यहां पर बजट अनुदान क्या है, बजट अनुदान, लेखानुदान क्या है, स्कूल के लिए, किसान के लिए, महिलाओं के लिए, किसान कल्याण विभाग के, ऊर्जा विभाग के लिए, ग्रामीण विकास के लिए, नगरीय विकास के लिए, पंचायतों के लिए, सबके लिए लेखानुदान के माध्यम से आपको बजट राशि आवंटित की गई है। अब ये बजट राशि कब काम आएगी, कैसे इसका उपयोग हुआ, इस पर चर्चा करेंगे। लेकिन उसके पहले बड़ी बात कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए वीडियो को, और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको सारी चीजें समय पर प्राप्त हो सके। किसी भी प्रकार की सरकारी योजना, किसी भी प्रकार की जानकारी और पढ़ाई के लिए शिक्षा अभियान, फ्री शिक्षा अभियान के तहत हमारे चैनल पर पढ़ाई हो रही है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आप अच्छी पढ़ाई कर सकते हैं। अब देखिएगा, हमारे यहाँ पर वार्षिक वित्तीय विवरण की बात करेंगे तो वर्ष 2024-25 में बजट के अनुमान में कुल राजस्व प्राप्तियाँ कितनी है? दो लाख बावन हजार दो सौ अड़सठ करोड़। इतना तो हमारे यहाँ पर आय होती हो गई है, ठीक है। अब इसमें राज्य कर से प्राप्त जो प्राप्तियाँ हैं वो छियानवे दशमलव छियानवे हजार पांच सौ तिरपन करोड़ रुपए है। गैर राजस्व से अठारह हजार सतहत्तर करोड़ रुपए है, ठीक है। चौबीस पच्चीस में बजट अनुमान में राजस्व का व्यय कितना होगा? तो देखिए प्राप्तियों व्यय में लगभग लगभग इन्होंने ऐसा करा है कि लगभग बराबर कर दिया है, यानी कि घाटा ना हो, फिर भी हमारे ऊपर कर्जा बढ़ रहा है। कर्जा क्यों बढ़ रहा है इस पर हम चर्चा करेंगे। लेकिन चौबीस पच्चीस बजट अनुमान में राजस्व व्यय कितना होगा तो दो लाख इक्यावन हजार आठ सौ पच्चीस करोड़ रुपए होने वाला है। पुनरीक्षित अनुमान राजस्व व्यय कितना है? दो लाख इकतीस हजार। और बजट अनुमान में राजस्व आधिक्य कितना है? चवालीस हजार चार सौ बयालीस हजार चार सौ बयालीस करोड़ रुपए, सॉरी हजार नहीं है, चार सौ बयालीस करोड़ रुपए है। अब आपको हालाँकि इन सब चीजों से मतलब होगा नहीं, ये केवल पढ़ाई करने वाले बच्चों के लिए, लेकिन हम बात करेंगे सबसे पहले कि ये लेखा अनुदान के माध्यम से स्कूल शिक्षा विभाग को तेरह हजार तेरह हजार तीन करोड़ रुपए का अनुदान दिया गया है। अब आपको लग रहा होगा सर ये लेखानुदान क्या है, तो इस पर हम चर्चा थोड़ी देर से करेंगे लेखानुदान क्या है। लेकिन अभी मोटा मोटी ये समझ लीजिए कि यदि किसी विभाग को काम करने के लिए, जैसे आपके घर में, आपके घर में बच्चे पढ़ते हैं, महिलाएँ खाना बनाती हैं, पिताजी को बाहर ऑफिस जाना है तो पेट्रोल खर्चा हो गया, कुल मिलाकर हम एक बजट बनाते हैं जिस बजट में हम बोलेंगे कि बच्चों के लिए हमने पांच सौ रुपए महीने दिए, महिलाओं के लिए हमने तीन हजार रुपए महीने दिए, पापा के लिए हमने दो हजार रुपए महीने दिए, और आय कहां से हो रही है? सैलरी से। कमाने वाले कितने? तो भैया आपके पापा जी कमा रहे हैं या कोई भी कमा रहा है, तो प्राप्तियाँ मतलब पैसा आएगा। और हमने अभी से लेखानुदान में अभी बजट हमने केवल आवंटित करा है, अभी इसके कोई नई घोषणा नहीं करेंगे, कोई नई बजट नहीं, नई नई ब्याज दरों में परिवर्तन नहीं करेंगे, सब कुछ वही रहेगा। लेकिन हम ये बताएँगे कि भाई आगामी वर्ष के समय हम शिक्षा विभाग को इतने करोड़ रुपए देंगे, इसमें आपको काम करना पड़ेगा। अब चूँकि सरकार जब काम करती है, सरकार विभाग होते हैं, आदिवासी विभाग, जनजाति विभाग, गृह विभाग, ये विभाग, तमाम विभाग, शिक्षा विभाग, स्वास्थ्य विभाग, सबको पैसा देना पड़ेगा। तो वो पैसा कैसे देंगे? तो पैसा देखिएगा, लेखानुदान के माध्यम से इन्होंने एक अप्रैल 2024 से इकतीस जुलाई 2024 की अवधि हेतु, ये केवल आगामी दो महीने के लिए है। पहली बात तो ये भी है, आगामी दो महीने तक ही ये चलेगा, उसके बाद ये वापस बदल जाएगा। ये कब बदलेगा? तो देखिए अभी मध्य प्रदेश का बजट जब पेश होगा, बजट कब पेश होगा? लोकसभा चुनाव के जस्ट बाद जुलाई अगस्त के आसपास पेश होने वाला है इस बार। तो जब पेश होगा तो उस समय इन चीजों में बदलाव किया जा सकता है। लेकिन अभी आप ध्यान रखिएगा, स्कूल शिक्षा विभाग के लिए कितने दिए गए हैं? तेरह हजार करोड़ रुपए दिए गए हैं। अब इसमें आप फ्री में टीचर को टीचर की सैलरी भी दो, पैसा भी देना है, बच्चों के लिए खाना पीना भी देना, बहुत सारी सैलरी अलग चीज है, सॉरी खाना पीना देना है, ड्रेस वितरण करना है, पैसा देना, सुविधाएं देना है, बिल्डिंग बनाना है, ये सब चीजें आएंगी इसमें, सॉरी क्षमा चाहता हूं। तो शिक्षा विभाग को कितना दे दिया? तेरह हजार करोड़ रुपए। अब हम बात करते हैं शिक्षा विभाग के बाद, शिक्षा विभाग के बाद हम बात करते हैं किसान कल्याण एवं कृषि विकास विभाग के लिए कितना दिया है, तो नौ हजार पांच सौ तिरानवे करोड़ रुपए दिया हुआ है। अब ध्यान रखिएगा, इतना करोड़ रुपए दिए किसान कल्याण एवं कृषि विभाग, विभाग को, इस विभाग को दे दिए। महिला बाल विकास को कितने दिए हैं, तो नौ हजार चार सौ अड़तीस दशमलव दो दो। अच्छा, आपको कहीं ये ऐसा नहीं दिख रहा है सर ये बहुत बड़ा लिखा हुआ है, भैया पॉइंट वाली की बात की चीज हम पढ़ते नहीं है कि करोड़ रुपए में लाखों रुपए याद ही रखना है मुझे, तो आपको केवल मैं इतना पढ़ के सुनाता हूं, ये छोड़ देता हूं, ठीक है। तो आपको दिख रहा होगा सर बहुत सारे अंक लिखे हैं तो आप कम पढ़ रहे हो, नहीं, ये ट्वेंटी टू पॉइंट टू टू है, पॉइंट टू टू है, है ना। किसान कल्याण के साथ साथ महिला बाल विकास के लिए नौ हजार चार सौ अड़तीस करोड़ रुपए, किसान कल्याण विभाग के लिए हमें बता दिया आपको पांच नौ हजार, ऊर्जा विभाग के लिए सात हजार नौ सौ तिरसठ दशमलव दो दो करोड़ रुपए, ग्रामीण विकास विभाग के लिए यानी ग्रामीण गांव की योजनाएं चलाई जाती हैं, गांव की योजनाओं के लिए कितने पैसे दिए जाएंगे, तो छह हजार तीन सौ इकतीस करोड़ रुपए। नगरीय विकास एवं आवास विभाग के लिए छह हजार एक सौ तैंतालीस करोड़ रुपए। ठीक है, ये बहुत ही बड़ी खबरें हैं आपके लिए मध्य प्रदेश की, और इसी प्रकार की खबरों के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आपको पूरी जानकारी व्यवस्थित दी जाएगी। मैं एक एजुकेटर हूं, पढ़ाता हूं आप सबके लिए, एमपीपीएससी से लेकर पुलिस पटवारी तैयारी करवाते हैं। दीप्ति सिंह अकेडमी को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। महिला बाल विकास का मैंने बता दिया आपको। लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग के लिए पांच हजार आठ सौ तिरालीस यानी फोर्टी थ्री, तैतालीस बोलते हैं जनरली, कुछ लोग तिरालीस बोलते हैं, फोर्टी थ्री, ठीक है, five thousand eight hundred forty three crore rupees. जनजाति कार्य विभाग के लिए, जनजातियों के लिए खासकर देखा जाए तो पांच हजार अट्ठाईस करोड़ रुपए, ठीक है। पंचायत विभाग के लिए चार हजार दो सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए, लोक निर्माण विभाग के लिए चार हजार अंठानवे करोड़ रुपए, लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी विभाग के लिए चार हजार तिरासी करोड़ रुपए, जल संसाधन विभाग के लिए तीन हजार जल संसाधन विभाग, देखिए नर्मदा परियोजना के लिए, जल संसाधन के लिए, दोनों के लिए अलग अलग योजनाएं हैं, ठीक है, दोनों के लिए अलग अलग पैसा दिया गया है। नर्मदा घाटी के लिए अलग पैसा दिया गया है। जल संसाधन मतलब कि भैया आप कहीं पे नल लगवाने हैं, पाइपलाइन बिछवानी है, टंकियां बनवानी है, तो उनके लिए पैसा अलग से दिया गया गांव गांव में। इसके लिए चिकित्सा शिक्षा विभाग के लिए, यानी कि देखो चिकित्सा विभाग अलग है, चिकित्सा शिक्षा है, मेडिकल कॉलेजेस खोलने हैं, उनके लिए अनुदान, उनकी इक्विपमेंट देना है, तो एक हजार आठ सौ अट्ठावन करोड़ रुपए। नर्मदा घाटी विभाग तो आ गया, नर्मदा घाटी विकास विभाग के लिए एक हजार पांच सौ उनतीस रुपए अलग से दिए गए हैं करोड़ रुपए। उच्च शिक्षा के लिए अलग से दिया गया है एक हजार पांच सौ बीस करोड़ रुपए। गृह विभाग के लिए, होम मिनिस्ट्री के लिए अंतर्गत जितने कामकाज आते हैं उनके लिए चार हजार पांच सौ साठ करोड़ रुपए। लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग के लिए पांच हजार आठ सौ तैंतालीस करोड़ रुपए, ठीक है। जल संसाधन विभाग के लिए तीन हजार चौहत्तर रुपए अलग से दिए गए हैं।
ये पैसे दिए। अच्छा देखो, मैंने आपको बोला था कि मैं आपको बताऊंगा कि ये जो लेखानुदान है, लेखानुदान एक्चुअली में बजट से अंतर कैसे होता है। बजट में क्या होता है कि कितनी प्राप्तियां हुई, कितनी योजनाएं हम बनाएंगे, किसको कितना देंगे, बजट ऐसे ही पेश होता है। लेकिन लेखानुदान में हम कोई नई चीज है, यानी कि लेखानुदान के तहत सरकार कोई नीतिगत फैसला नहीं लेती नया। जैसा कर दर, कर यानी टैक्स की दरें पहले से थी, उनमें बदलाव या कोई नई योजना घोषणा आमतौर पर इसमें नहीं की जाती है। लेखानुदान एक अस्थायी उपाय है, इसके लिए संसद के अनुमोदन की आवश्यकता होती है और इसके आमतौर पर बिना अधिक चर्चा के पारित कर दिया जाता है। यह आमतौर पर दो महीने के लिए वैध होता है जब तक कि नई सरकार पूर्ण बजट पेश नहीं करती। अब देखिए ये क्यों पेश किया गया मध्य प्रदेश में। बजट भी पेश कर सकते थे, बजट भी पेश नहीं होने वाला है। बजट अप्रैल में पेश होगा, जून जुलाई में पेश होगा, शायद मार्च अप्रैल के बाद होगा, जब भी होगा, मार्च अप्रैल के बाद भी होगा मान लो। तो इनको लग रहा है कि दो महीने पहले हम अपना प्रमोशन कैसे करा जाए, तो भैया हम कितना पैसा खर्च करेंगे किसी योजनाओं में, तो ये संसद से मंजूरी लेके इन्होंने डायरेक्ट बता दिया हम इस विभाग में इतने इतने पैसे देंगे। इसको लेकर बहुत सारी बातें हुई हैं, लेकिन अभी हम कुछ अंश आपके लिए इस प्रस्ताव के पारित होने के बाद विधानसभा में मुख्यमंत्री जी के दो तीन छोटे छोटे वीडियो हैं तीस तीस चालीस सेकंड के, वो देखिएगा। उसके बाद मैं आपको आऊंगा कि आखिर ये बजट आपके लिए फायदेमंद कैसे होने वाला है, किसको क्या लाभ मिलने वाला है। लाडली बहना, गैस योजना, उज्ज्वला योजना, किसान में खाद बीज योजना, किसानों के लिए, महिलाओं के लिए, बच्चों के लिए स्कूल की शिक्षा, साइकिल, स्कूटी, मोबाइल, ये सारी जो योजनाएं हैं इन्हीं बजट के तहत चलती हैं। तो वीडियो को स्टेटस पर जरूर लगाना, शेयर जरूर करना, वीडियो पूरा देखिएगा। ये पहले मुख्यमंत्री जी की बात सुन लेते हैं और shivraj singh chouhan जी ने भी कुछ कहा वो हम बात सुन लेते हैं, ठीक है। चलिए सुनिए, सबसे पहले हम बात करते हैं mohan yadav जी ने क्या कहा है, और उसके पहले महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए मध्य प्रदेश सरकार क्या कर रही है उसके लिए एक महिला का खुद का कहा हुआ वाक्य आप सुनिएगा, उसके बाद mohan yadav जी की बात सुनाऊंगा, ठीक है। चलिए सुनते हैं महिला ने क्या कहा है।
मेरा नाम रिंकी लोधी है, मैं ग्राम हासुआ से हूँ और मेरे समूह का नाम ओम आजीविका स्व सहायता समूह है। इसमें समूह में दस दीदियाँ जुड़ी हैं। तो मैं और समूह में सिलाई करवाती हूँ और बैंक सखी हूँ। बैंक सखी में गांव-गांव जाकर समूह का गठन करती हूँ और सीसीएल करवाती हूँ और उसके साथ सीएससी आईडी भी चलाती हूँ। उसमें जो बहना योजना चल रही थी तो उसमें केवाईसी करी थी और ladlibehnayojan के फॉर्म भी भरे थे और आयुष्मान कार्ड भी बनाती हूँ और पैन कार्ड भी बनाती हूँ। उसके साथ समूह में सब कुछ देखती हूँ। पहले दीदियों ने सबने लोन कर, मतलब मैंने लोन करवाई सब दीदियों की, जो बैंक से सीसीएल लोन एक लाख लिया था, तो सबने मिलकर मशीन ली। तो जो गड़बे से ड्रेस आई तो हम लोगों ने स्टार्ट किया सिलाई करना। तो पहले जो महिलाएं दो दो हजार रुपए में काम मेहनत मजदूरी करती थी, तो अब सब लोग दस दस हजार रुपए महीने के कमा रही हैं। उससे आर्थिक स्थिति हम लोगों की सही हो गई है।
तो कुछ महिलाएं आप में से भी कुछ लोग चाहते होंगे स्व सहायता समूह खोलना, तो आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपको घर में, घर में सरकारी नौकरी, सरकारी नौकरी अगर ना हो तो सरकारी अनुदान के साथ में कुछ ना कुछ खोल के आप अपना काम कर सकते हैं और अपना बिजनेस बढ़ा सकते हैं। इसके लिए हमारे चैनल पर प्रशिक्षण भी दिया जाएगा। तो मैं कोशिश करूंगा कि आपको बताऊंगा कि आपको कौन-कौन सी योजनाएं आपको, अ, लेनी है, ठीक है। तो वीडियो को पूरा जरूर देखें आप, क्योंकि mohan yadav जी ने क्या कहा उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग कैसे प्रशिक्षण के माध्यम से अपनी तैयारी कर सकते हैं, घर में भी आप अपने उद्योग धंधे खोल सकते हैं, ठीक है। महिलाओं ने देखो बता ही दिया है कि बहुत फायदा मिल रहा है सरकार की तरफ से।
कल प्रधानमंत्री की मौजूदगी में जो इतिहास बना है, इसी दो माह से कम समय की सरकार ने टंट्या मामा के माध्यम से आदिवासी अंचल को जो विश्वविद्यालय देने का काम किया है, वो हमारे अपने ये गर्व और गौरव प्रधानमंत्री की मौजूदगी में मिला। मैंने छोटा सा निवेदन किया था कि माननीय प्रधानमंत्री जी, यद्यपि हमको समय कम मिला और मुझे इस बात की खुशी है, उन्होंने एक बार नहीं दो बार मौका दिया। एक हुकुमचंद मिल का आपने विषय निकाला, मैं आगे उसका भी जवाब दूंगा, लेकिन कल का हमारा उनका आना और टंट्या मामा के माध्यम से संक्षिप्त समय में विश्वविद्यालय का बनना और बनके इसी सत्र से चालू करना, ये वाकई सौभाग्य की बात है। मैं माननीय प्रधानमंत्री जी को आभार मानता हूं कि जिसने बहुत कम, बहुत भारी व्यस्तता के बावजूद भी ये मौका हमको दिया। कल प्रधानमंत्री की मौजूदगी में जो इतिहास बना है, इसी दो माह से कम समय की सरकार ने टंट्या मामा के माध्यम से आदिवासी अंचल को।
चलिए mohan yadav जी का दूसरा भाषण भी सुनाएंगे, लेकिन उसके पहले आपको बता दें कि, अ, बजट और लेखानुदान के साथ साथ लेखानुदान के अनुसार बहुत सारे विभागों के लिए राशि आवंटित कर दी गई है। फ्यूचर में इसका उपयोग करके वो लोग अपने विभाग को आगे बढ़ा सकते हैं, चमका सकते हैं। लेकिन अगर आपको अपनी पढ़ाई करनी है, अगर आपके यहाँ कोई बच्चा है, स्टूडेंट है, पढ़ाई करना चाहता है, तो हमारी दो ब्रांच है मध्य प्रदेश में, अ, एमपी में, ठीक है। दोनों ब्रांच को लेकर अगर हम बताएं आपको तो ये आप देख सकते हो, ये, अ, एक एलआईजी चौराहे पर है और एक तीन इमली चौराहे पर है। हमारी दो ब्रांचेस हैं जहां पर आप लोग ऑफलाइन तैयारी कर सकते हैं, एमपीपीएससी, पुलिस, पटवारी, ठीक है। इसके साथ साथ, इसके साथ साथ आपके लिए हम ऑनलाइन तैयारी भी करवाते हैं, आपके लिए नोट्स भी अवेलेबल करवाते हैं। महिला पर्यवेक्षक की दो किताबें ऑलरेडी बच्चे जो बहुत परचेस कर रहे हैं, साथ में व्यापम की सारी बुक्स हैं हमारी, वो भी आप लोग एक बार जाके इस, इन, देख सकते हैं, और पीएससी के नोट्स भी अवेलेबल हैं, ठीक है। ये सारी चीजें आपको प्राप्त हो जाएंगी। आप एक बार दीप्ति सिंह अकैडमी की एप्लीकेशन प्ले स्टोर पर जाकर डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद, प्ले स्टोर पर डाउनलोड करने के बाद, ये देखो प्ले स्टोर पर जाइए, सर्च कीजिए दीप्ति सिंह अकैडमी, डाउनलोड कर लीजिए। वहां पर आप थोड़ा ढूंढिए, आपके काम की चीजें बहुत मिल जाएंगी।
ठीक है, साथ में हमारी सारी क्लासेस ऑनलाइन चालू हो चुकी हैं। ठीक है, और आपको ये एक चैनल है एमपीपीएससी, अगर आपको पढ़ाई करनी है फ्री में तो ये चैनल आप ज्वाइन कर लीजिए, एमपीपीएससी डीएसए सर्च कीजिए यूट्यूब पर एमपीपीएससी डीएसए और ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब हम आपको बताना चाहते हैं कि लेखानुदान के साथ साथ जितनी भी जितनी भी अलग अलग जनजाति विभाग के लिए, कार्य विभाग के लिए चीजें दी गई हैं, स्कूल शिक्षा विभाग के लिए दी गई हैं। और एक और बड़ी बात कि लाडली बहनाओं के लिए उज्ज्वला योजना के तहत फ्री गैस कनेक्शन आपको दिया जाएगा, जो महिलाएं छूट गई उनको लिए दिया जाएगा। तीसरा चरण महिलाओं का शुरू हो चुका है, जो विकास यात्रा निकल रही है बीजेपी की, उसके माध्यम से आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। इसके लिए मैंने वीडियो आपको ऑलरेडी बना दिया है। आप चाहें चार लाख रुपए आर्थिक सहायता उन मजदूरों को जो कि पटाखा फैक्ट्री में काम कर रहे थे हरदा में, उनके लिए दिया गया है। डेढ़ सौ रुपए तक गैस सस्ती हो सकती है अगले महीने तक। तो अगर अभी आपके पास सोना और गैस के लिए मैं कल कीमतों के बारे में जानकारी आपको दूंगा, और मैं बता दूं आपको कि ये जो बजट है, अगर इसके अनुसार अगर हम काम करेंगे तो बजट के अनुसार हमारे मध्य प्रदेश का विकास हो सकता है, ऐसा लग रहा है, होते हुए प्रतीत हो रहा है। आपको कैसा लग रहा है कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। ठीक है, तो उम्मीद है आपको मेरी जानकारी दी हुई समझ में आ गई होगी। लेखानुदान के और बजट में क्या डिफरेंस है ये भी मैंने आपको बता दिया है। इसी प्रकार के मध्य प्रदेश की खबरों के लिए जुड़े रहिएगा। और हाँ, जाते जाते mohan yadav जी का एक और भाषण सुनिएगा तीस सेकंड का।
लगभग प्रदेश में हर वर्ष खास करके मध्य प्रदेश की विकास दर आज की स्थिति में सोलह प्रतिशत से अधिक है। ऊर्जा क्षमता 4000 मेगावाट, आपकी सरकार के समय 4000 थी, आज की स्थिति में 29,000 मेगावाट से अगर आगे बढ़ी है। आज सैंतालीस लाख हेक्टेयर से अधिक सिंचाई की सुविधा मिली है। लगभग साढ़े पांच लाख किलोमीटर से अधिक जमाती सड़कें अगर मिली है। स्वच्छता के।
ठीक है, उम्मीद है आपको मेरी दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। और हाँ, सभी योजनाओं की व्यवस्थित जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जब भी कोई नई योजना आएगी हम आपको बताएंगे। किसानों के लिए खाद बीज योजना भी आपकी जारी की जा रही है। आदिवासियों के लिए नए नए प्लान बनाए जा रहे हैं, जिसके तहत प्रधानमंत्री के प्रधानमंत्री पीएम योजना, पीएम आवास योजना और लाडली बहना आवास योजना, तीनों दोनों को मर्ज करके महिलाओं को दो लाख रुपए उनके खाते में डालकर उनको मकान बनाने के लिए, पक्का मकान बनाने के लिए पैसे दिए जा रहे हैं। अगर आपको जानकारी ना हो तो अपने पंचायत में सरपंच को और अपने ब्लॉक में ब्लॉक अध्यक्ष के पास जाके आप जानकारी ले सकते हैं। ठीक है, कॉल ना लगाइएगा प्लीज। लेकिन हाँ, अगर आपको पढ़ाई करनी हो तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत। आपका।